अच्छे आप सभी आशे करते हूं कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे सागत है आप सभी का मेरे चैनल पर एक नए ब्लोग में और आज के ब्लोग की शुरुआत मैं अभी कर रहे हूं अभी सुबह का टाइम है जारा बज रहे हैं और मैं बशों के पास थी तो अब मुझे जाना है घर को और यहां से न चड़ाई है बहुत ही जादा तो ऐसे हो जाता है कि अगर हम ना किसी के साथ बाते करते हैं तो बाते करते करते चले जाते हैं जल्दी जल्दी असानी होती है मतलब चलने में मेरा तो यही मानना है और वीड तो नहीं ज्यादा दो पैना कि सामने नहीं दिख रहा है आगे पीछी कुछ भी नहीं दिख रहा तो मैं बैठी थी चुप चाप और यहां पर च्छायां भी नहीं थी आज हमाने बताया था आपको की मेरे साथ और भी आते हैं पर सुबह के टाइम कोई नहीं आता क्यूंकि स साथ को है मेरी गाय और कुछ एक ऊपर है पर एक बात है वैसे मुझे समझ में नहीं आता कि इन परसों को ना गर्मी नहीं लगती होगी या दूप नहीं लगती होगी क्यूंकि मैं जितना भी इनको घर ले जाने की कोशिश करती हूं यह उतना निचली निचली साथ को ही च 11 बज़े का टायम है और यहां से मुझे 1.5 km उपर घर तक चढ़ना है फिर उपर जाकर के मुझे इनको पानी पिलाने ले जाना है घर पे तो इतना पानी नहीं है कि मैं इनको इकठ्था पिलाओं तो बाड़ी के पास ले जाना पड़ेगा सडक सडक से जाओंगी दूब दूब से यारो बुरे हाल हो जाते हैं मेरा तो मनी नहीं करता कि मैं गाय के पास हूँ पर आना पड़ता है मजबूरी है इनकी भी मजबूरी है और हमारी भी मजबूरी है तो दूब काफी चमक रही है और मैं पहुंच चुकी हूँ आदे रास सबसे नहीं चला जा रहा दूप देखे कितने तेज लग रहे हैं यह देखिए पशो ने धीरे धीरे चटना स्टार्ट कर दिया है घर की तरफ और पानी पीने की तरफ अभी जाओंगी सबसे उपर और बहां से फिर हम बाड़ी की तरफ जाएंगे तो अभी चलते हैं चल चल जल्दी चल तो चलते चलते फानली मैं पहुंचने वाली हूं सडक में और आदे बश्यू मेरे बहुत ज्यादा भाग गया है आगे कहां पहुंच गया है इनको पता है पानी पीने जाना है दिखाते हूं बैक कैमरे से आप लोगों को तो यह देखिए फ्रेंड्स इन्हों लास्ट वाले मोड पर है बावडी तो यह यहीं पर पानी पीते हैं और इस टाइम ना मैं इतना ज्यादा ठक गी हूं कि मैं बहुत निक्चे से उचड़की आई हूं चड़ाई तो अब माने नहीं कर रहा कि बात करूं और मुझे ना इन पश्यूं के साथ साथ मुझे मैं और यह दे erfolg है कि यह खुदी मोड रहे हैं घर के पास से कित्में समझदार होते हैं बश्यूये दिखिए हमारे घर हरी साथ को और हम इस सट को खुदी मोड रह मुड रही है इसको पत हैं और बकरीव चली यहां पे था एक डॉगी तो इसको देखके न पश्यू अजीव जैसा बरताव कर रहे थे इसके साथ में कि देखे कैसे इसके पिछे पिछे आ रही थी मेरी गाय और यह लोगों का है हलंकी जो कि यहां पे बखरियां चराने आए होंगे यह इनका होगा बहुत ही प्यार लग सब्चाइब को पारी पी करके चले गए और अब हम भी प्यास लगी है और यहां का जो पानी है बहुत ही शुद है ठंड़ा है एकदम एक्दम कितना साफ है और कितना प्योर है यह गद्रत की कि देन है जो कि हमें भगवान जी ने दी है और इसको पीने से ना मन को जो वह प्रेज के पानी में भी नहीं मिलती है विशायद मेरा ये माना है तो मैं पी रहती हूं और यहीं से मैंने बोटल भर की ले लिए घर के लिए भी तो अब चलते हैं घर की तरफ और आप से मिलूंगी मैं आप बस घर पे जा करके और देखिए सामने से भी जा रहे हैं पास बकरियां ही बकरियां है एक दो गाय होंगी बाकी सारी बकरियां ही बकरियां है तो इसी तरह से यहां पर जितने भी गाओं के लोग हैं जितनी भी गाओं की लोगों की जो भी दिन चर रहा है वो बस कुछ ऐसी ही रहती और यह दिखे सामने से गाड़ी आ गई न तो यह फिर वहां जाकर कि थोड़ी से रुख गया जो गाड़ी वाला था क्योंकि यहां से साड से बक्रियां करोस हो रही है यह देखिए यह देखो और यह है यहां पर हरा भरा जंगल तो यह गए इस साड को और हमें जाना है अब दूसरी साड को और वापस आ चुकी मैं वाश दूप इतने तेज कि सामने कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा होगा और मुझे नहीं दिख रहा शयद आप लोगों को तो दिखेगा और आप लोग बोलोगे न कि आप छाता लेकर के जाया करो तू पहले पुता दूँ कि मुझे चाते से गर्मी लगती है चाते से राहत न बहुत हो जाता है एक पानी की बॉटल एक बकरियों के लिए राश्वन कितना क्या-क्या उठाना और इनको तो फिर भी आरामनी है देखी और ये टाइम है शाम तीन बजे का जबकि वन्शू आया है स्कूल से और मैं उठी थी थोड़ा सारास्ट करके मैं चाय पी रही हूं और यहां पर वन्शू पी राए दूद तो मैं इसको पूछ भी रहती कि कैसा रहता है आपका दिन स्कूल में पर इसको ना अभी किसी बात की नॉलेज नहीं है इतनी तो ये बोल नहीं पाता बता नहीं पाता है और मुझे भी थोड़ा साराम यह हो जाता है कि जिसके साथ ये स्कूल के लिए जाता है ना वो हमारे ही पडोसी है हमारी घर के पास ही तो बस ये इसके साथ चला जाता है हमारे मामी और फिर ये नकरे भी नहीं करता और मैं भी छूट जाती हूं इसको स्कूल छोड़ने से नहीं तो फिर बड़ा मुश्किल हो जाता है कब तक मैं इस फिर मुझे बाद में केमरा म्यूट करना पड़ा और आप लोगों को यह अपने खिलोने दिखा रहा था कि मेरे पास खिलोने हैं और आप लोग भी देखिए इसकी शरारते इतनी अजीव अजीव सी हरकते मुझे बहुत अच्छा लगता है बहुत ही अच्छा और इसके पड़ी थी फिर काव मिल्किंग करने अभी साड़े तीन वजे का टाइम है तो मैं काव मिल्किंग करने लग पड़ी और देखते हैं अब हमारे यहां सर्याज में ही छोटा सा पलांट लग रहा है यानिकि जो काम देनुवाले उनकी और से ही तो थोड़ी रहात मिल काव कि ऐएगा थोड़ा ये हो जाएगा कि थोड़ी गाड़ी हमारी लेत आया करेगी दूत की हो सकता है पांच बजी चेएगोजी तो ड़ोड़ा से हो जाएगा देखें यहां भी वंशूं आपको हैलो कर रहा है क्योंकि इसको कहीं ना कहीं से ये समझ है कि मम्मे जो है वो वीडियो बनाती है और मैं वीडियो में दिखता हूँ तो आज कल के बच्चे बड़े शरारती के साथ समझदार भी है ऐसी बात नहीं कि समझदार नहीं है अर इस टाइम न काव मिलकिंग करना बहुत मुश्किल होता है और वैसे तो मैं दरवाजा dzięki के काव मिलकिंग करती हूं पर आज तो ये नामुम्किन ही था क्योंकि यहां पे वंशु था और वंशु बार बार दरवाजा खोल रहा था कभी मुझे बुला रहा था तो कभी बक्रियों के साथ खेल रहा था बस इसके नकरे ऐसे ही चलते हैं और काव मिल्किंग करने के बाद में फिर अब हम वहीं जाएंगे जहां से हम आये थे सुबा बस यहीं होती है हमारी दिन चल रहा क्या करना क्या नहीं करना पूरा दिन क्यों तैने क्या करना वहां जाके क्या करना क्यों जाना खुद ना मैंने जाना खुद ना मैंने जाना खुद दूद लेके अभी अभी लगाना बाल्ठी को डपकन और कान गया होड़ा इसको डपकन यह रहा हमारी बाल्ठी का डपकन है ना और यह रही हमारी बाल्ठी यहां पर अब हम चलते हैं दूद लेकर यह यह रहा हो तुम ठीक है क्यों मैं हैंड दो लेती हूं पहले फिर चलते इसको रहन दो तूपर क्या करने इसका कुछ ना कुछ तूद लेता ही रहता है रहता है ना कुछ यहन भी है कि आपने भी दो ना इससे दो दो बस हो गया आप चलो होगे ते रहे हम दूसाफ अच्छा चले कोई चले कोई आई का देख बारे कालों एक यह रही है चलू आई का लगा अच्छा चले कोई चले कि पूरा दिन क्या क्या होता है यहन कि इसके बीच में क्या क्या काम करना पड़ता है कोई पता नहीं चलता तो अभी शाम का टाइम है और मैं फिर से वहीं पहुंच लिए यानि कि गाय ले करके और पिछे से पपी है कि आ रहे आवास तो आज का ब्लोग यहीं तक है और नेक्स्ट ब्लोग मैं फिर से आप लोगों से मिलूंगी तब तक के लिए आप सबी लोगों को मेरी और से नमस्ते जैमाता दी आप सबी लोगों का आने वाला दिन बहतर हो आजसे, इसी उमीद के साथ, बाइ बाइ